वेख टोड़ चानल एक्स्पेरिमेंट सेंटर 666 तो गाईज जयर आज की वीडियो बहुत थोड़ी बहुत एलेक्ट्रिकल होने वाली है तो आज हम करने वाले हैं एक एलेक्ट्रिकल एक्सपेरिमेंट तो गाईज जानने के लिए वीडियो के एंड तक बने रहे हैं जल से वीडियो को लाइक करो शेर करो चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर दो तो चलिए शुरू करते हैं आज की आमारी एलेक्टिकल वीडियो कौनी पर छसमा राज करक inspirational किण् 나द कर दिए भूई हो जायाई? प्सक्राइब कर तो निए हो छिम्न आवारो बास समक्राइब कwedपि़ प्सक्राइब कर दो ऑख प्सक्राइब के अज़ख kein vehicle सब्सक्राइब कर लिया है जियार अभी हमने पूरा सेटप कर लिया है और मैं आपको अभी दिखाता हूँ क्या होने वाला है और अब मैं इसे जैसे ही ओन करने वाला हूँ इसमें से 4V की एलेक्टिसिटी पास होने वाली है और यहां पर एक कंटिन्यू है और जो नेगेटिव वाइस है उसको मैंने कट करके पानी में दाल दे है नॉर्मल वाटर में और अगर मैंने स्विच आउन कर रहा और यह एक कंड़क्टर निकला तो यहां पर यह LED लाइट ग्लो होगी तो चलिए नॉर्मल वाटर की कंड़क्टिविटी चेक करते हैं जैसा कि आप लोग यहां पर देख रहे हैं कि यह लाइट नहीं ग्लो हो रही क्योंकि ये नॉर्मल वाटर एक ये नॉर्मल वाटर कोई कंड़क्टर नहीं होता है इन्धर नहीं होता है झाल जु को झालन हो न स्ःटी है ज य sû व कर दोको खाई ज सृटीने ज से वार नने स्थेिट cortarbyं इससे साबित होता है कि सॉल्ट वाटर एक बहुत ही अच्छा कंड़क्टर ओफ एलेक्रिसिटी है तो सोडा भी एक बैट कंड़क्टर ओफ एलेक्रिसिटी था और यहाँ पर इस टॉर्णमेंट में जीता है हमारा सॉल्ट वाटर जोपी है हमारे टॉप लिस्ट में तो मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक लिए बाई बाई गाईस